Complete skin care routine follow करना कई लोगों को बोरिंग लगता है, कई लोगों को एक्सपेंसिव लगता है, कई लोगों को टाइम कंज्यूमिंग लगता है। कई लोग सीरम अप्लाई करते हैं तो सनस्क्रीन छोड़ देते हैं, मॉइस्चराइजर अप्लाई करते हैं तो नाइट क्रीम छोड़ देते हैं। लेकिन एक चीज़ ऐसी है स्किन केयर रूटीन में जो चाहे कुछ भी हो हम करते ही है, दिन हो रात हो एटलीस्ट एक बार करते हैं, वो है फेस को वॉश करना, राइट? अगर आप सिर्फ यही करते हो ना, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि आज जो Facewash Powder मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, अगर आपने इसको यूज़ कर लिया, भले से आप सारे स्किन केयर रूटीन फॉलो करते हो या नहीं करते हो, ये अकेले आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स को ये टारगेट करता है। अगर आपकी स्किन डल है गाइस, ये आपकी स्किन को ब्राइटन अप करता है। स्किन टोन अनइवन है, ये इवन कर देगा। चेहरे पे डार्क स्पॉट्स है, काले धब्बे हैं, मार्क्स है, पिगमेंटेशन है आपकी स्किन में, उसको ये लाइटन कर देगा। टैनिंग है आपकी स्किन में, उसको ये रिमूव कर देगा। आपकी स्किन को ये टाइटन करेगा। आपकी स्किन में जो पोर्स होते हैं अगर एनलार्ज्ड है तो उसको वो मिनिमाइज करेगा। मतलब ये आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है क्योंकि इसके इंग्रेडिएंट्स इतने खास है guys. Welcome to my channel guys, मैं हूँ राबिया। आज जो Facewash Powder हम बनाने वाले हैं उसके सारे इंग्रेडिएंट्स आपके घर पे होंगे अगर आप घर में एटलीस्ट दाल चावल बनाते होगे। बनाते हो? यस। ये बहुत सिंपल है बनाना, बहुत सिंपल है इसको स्टोर करना और उससे भी ज़्यादा सिंपल है इसको यूज़ करना। लेकिन फ़ायदे इसके इतने सारे हो गए कि आप गिन गिन के थक जाओगे। तो देखते हैं कि इसको बनाना कैसे है। इसको बनाने के लिए सिर्फ चार चीज़ों की ज़रूरत है, जिसमें सबसे पहले आपको लेना है दाल और चावल, जो मैंने आपको पहले ही कहा। राइस आपको लेना है पाँच से छः चम्मच, मैंने यहाँ पे राइस लिया है, और पाँच से छः चम्मच इक्वल क्वांटिटी में आपको मसूर की दाल लेनी है। राइस जहाँ स्किन की वाइटनिंग पे काम करेगा, ब्राइटनिंग पे काम करेगा, एंटी एजिंग पे काम करेगा, वहीं मसूर की दाल स्किन की लाइटनिंग में काम करेगा और टैन को रिमूव करने में, पिगमेंटेशन को रिमूव करने में काम करेगा। ये दोनों को आपको लेना है इक्वल क्वांटिटी में, इसको मिक्स करना है और उसको एक मिक्सर जार में डाल देना है, ठीक है। और फिर इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना और बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं, कुछ इस तरह से रहना चाहिए ये, ठीक है। ये आपके लिए ना टू इन वन काम करेगा, फेस वॉश का भी और स्क्रब का भी, ठीक है। तो ये आपको कलेक्ट करना है एक बोल में। ये तो आपको Facewash Powder का है ही बेस, लेकिन दो खास चीज़ें डालनी है जो क्लेंजिंग का भी काम करेंगे, ब्राइटनिंग का भी काम करेंगे, जिसमें सबसे पहला है बेसन। नेचुरल क्लेंजर होता है गाइस बेसन, और ये आपकी स्किन से जो, अ, हेयर होते हैं, एक्स्ट्रा फेशियल हेयर होते हैं, उसको भी रिमूव करता है, टैनिंग को भी रिमूव करता है, डर्ट और इम्प्योरिटीज़ को भी रिमूव करता है। तो बेसन डालें आप इसमें, ठीक है। सारी जो चीज़ें हैं उसकी क्वांटिटी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया, आप उसको एक बार ज़रूर चेकआउट करें। फाइनल जो इंग्रेडिएंट इसमें जाएगा वो है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर का फेस वॉश यूज़ करो, आप स्क्रब यूज़ करो, आप पैक यूज़ करो, आपको जो यूज़ करना है करो। और ये सबसे आसान तरीका होगा कॉफ़ी को आपकी स्किन केयर रूटीन में इंक्लूड करने का, क्योंकि आपको इसको बस रब करना है आपकी स्किन में और इसके फ़ायदे ही फ़ायदे देखते रहने हैं। कॉफ़ी टैन रिमूव करेगा, स्किन की ब्राइटनिंग करेगा और आपके जो भी लाइंस रिंकल्स है उसको भी रिड्यूस करेगा, स्किन को टाइटन अप करेगा। तो कॉफ़ी आपको इसमें लाजमी डालनी है। अगर आप अपनी स्किन में नेचुरल ग्लो चाहते हो और आपकी स्किन से पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा गहरी है तो इसमें डालें हल्दी पाउडर भी। यह आपके ऊपर है, इसमें मैं आपको कंपलसरी नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। ले चार चीज़ लेकिन कंपलसरी है। अब इसको अच्छे से मिक्स करें मिक्स करें इस तरह से और एक कंटेनर में स्टोर करें, एयर टाइट कंटेनर में। इसको आपको फ्रिज में कहीं पे रखने की जरूरत नहीं है, रूम टेम्परेचर पे आप इसको आराम से स्टोर करके रख सकते हो। जब भी आपको आपके फेस को वॉश करना है, मैं आपको कहूँगी एटलीस्ट दो बार तो करते होगे तो दो में से एक बार तो यूज़ करें या फिर दोनों टाइम आप इसको बेझिझक और आराम से यूज़ कर सकते हो। सिर्फ एक चम्मच आपको ये Facewash Powder लेना है और आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो सिर्फ कुछ ड्रॉप्स पानी इसमें डालें, थोड़ा सा पानी डालें, इसको अच्छे से मिक्स करें और इसको डायरेक्टली अपने फेस पे लगाएं और उसको अपने फेस को क्लेंस करना शुरू करें। लेकिन गाइज अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है और आपकी स्किन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है तो मैं आपको कहूँगी कि इसमें या तो दही मिला या फिर दूध मिला। मैं हमेशा इसमें दही मिला के यूज़ करती हूँ। सिर्फ एक चम्मच आपको दही डालना है, एक चम्मच Facewash Powder में, बस इसको आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और ये लेके बस अपने चेहरे पे अच्छे से रब करें। गाइज ये आपके चेहरे को ना सिर्फ क्लेंस करता है बल्कि एक्सफोलिएट करता है। इसमें जो चावल और मसूर की दाल का जो कमाल आपको मिलेगा एक्सफोलिएशन में, ये आपके सारे डेड सेल्स को रिमूव करेगा। डेड सेल्स आपके डे बाय डे सोचो निकलते जा रहे, डेली बेसिस पे निकलते जा रहे, जमा हो ही नहीं रहे, तो क्या होगा? सबसे पहले तो जब डेड सेल्स निकलेंगे आपकी स्किन में स्मूथनेस आएगी, सॉफ्टनेस आएगी, बेबी सॉफ्ट होगी आपकी स्किन। दूसरा, आपकी स्किन के जो भी ऊपरी लेयर में टैनिंग होगी वो रिड्यूस होगी, जो ऊपरी लेयर में पिगमेंटेशन होगी वो रिड्यूस होगी, मतलब आपकी स्किन पहले से ज़्यादा लाइटेंड और पहले से ज़्यादा ब्राइट दिखने लगेगी। प्लस अगर आपकी स्किन में पिगमेंटेशन है, आप इसको रब करते जाओ करते जाओ करते जाओ गाइस, आपके चेहरे के सारे जो रंग से रिलेटेड इश्यूज है, जैसे आपकी पिगमेंटेशन हो, डार्क स्पॉट्स हो, उसको रिड्यूस करेगा। अगर कहीं पे आपकी स्किन टोन अनइवन है, जैसे माउथ के अराउंड होती है, कहीं पे किसी को पैचेस हो जाते हैं, ये उसको रिड्यूस करेगा। और अगर आप इसमें दही डाल के यूज करते हो तो ये एक्सफोलिएशन के साथ साथ आपकी स्किन में टाइटनिंग इफेक्ट भी देगा, फेयरनेस आपकी स्किन में देगा, नेचुरल ब्राइटनेस देगा, आपके कॉम्प्लेक्शन को नेचुरली ब्राइटन अप करेगा। ग्लो लाने के लिए हमने इसमें हल्दी और कॉफी का जो मिक्सचर डाला है ना, ये आपकी स्किन में नेचुरल ग्लो, नेचुरल ब्राइटनेस देता है, कॉम्प्लेक्शन को आपके एकदम ज्यादा इंप्रूव कर देता है, लाइटन अप कर देता है। और बेसन जब आप इसके साथ में कंबाइन कर देते हो तो क्लेंजिंग का भी इफेक्ट मिलता है, फेशियल हेयर आपके रिड्यूस हो जाते हैं, मतलब आपकी स्किन की सारी सारी प्रॉब्लम्स गाइस इससे सॉल्व हो जाती है। अच्छे से बस आपको रब करना है। डेली बेसिस पे अगर आप इसको कर रहे हो तो दो से चार मिनट इनफ है या दो मिनट भी इनफ है। अगर आप इसको दिन में सिर्फ एक ही बार कर रहे हो तो कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए हल्के हाथों से बस इसको आपके स्किन में रब करना है।
That's it. ये जो आप कमाल आपकी स्किन में करेगा, ये कोई महंगा फेस वॉश भी नहीं कर सकता, कोई महंगी नाइट क्रीम भी नहीं कर सकती, कोई महंगा सेरम भी नहीं कर सकता। प्लीज़ एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें। सारे इंग्रेडिएंट्स आपके घर में मौजूद है, है कि नहीं है? तो प्लीज़ इसको ये बनाएं और आज के आज ही इसको यूज़ करना शुरू करें और विद इन सेवन डेज अपनी स्किन को ट्रांसफॉर्म करें। ये स्किन ट्रांसफॉर्मेशन करने वाला फेस वॉश पाउडर है। सिंपल है, इसलिए ये मत समझो कि ये कोई ज़्यादा काम नहीं करेगा। जितना सिंपल है उससे कई ज़्यादा ये इफेक्टिव है। तो ये फेस वॉश नहीं, ये जादू है आपकी स्किन के लिए, जो बहुत सारे स्किन केयर स्टेप्स आप लगाते हो और उसके बाद में आपको जो रिजल्ट मिलता है वो एक सिंपल स्टेप से आपको ये मिल जाएगा। हाँ, मैं ये नहीं बोलूँगी कि आपकी स्किन केयर के सारे स्टेप्स को आप भूल जाइए, डेफिनेटली करें, लेकिन कुछ नहीं कर पा रहे हो तो एटलीस्ट फेस वॉश करने के बाद अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कर ले, that's it. बस ये भी आपने कर लिया ना, मैं आपको गारंटी के साथ कह रही हूँ कि आपकी स्किन नेचुरली ग्लो करेगी, शाइन करेगी, आपकी स्किन कंप्लीटली टैन फ्री हो जाएगी, आपकी स्किन कंप्लीटली इवन हो जाएगी, आपकी स्किन के सारे दाग धब्बे स्पॉट्स हल्के हो जाएंगे और आपकी स्किन ना एकदम टाइटन अप दिखेगी। तो उम्मीद करती हूँ गाइस ये सिंपल लेकिन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव फेस वॉश पाउडर आप बना के यूज़ करने वाले हो। जो भी आपके एक्सपीरियंस होंगे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। लेकिन उससे पहले गाइस वीडियो को लाइक करते हुए जाए, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे बहुत सारे वीडियोस को देखने के लिए, और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर टिक करें ताकि जल्द से जल्द आपको वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल जाए। और मेरे दूसरे चैनल राबिया का किचन को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, उसके भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं आपको मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, love you, bye bye.